आई, Çaसी कीरानी आई, ज्ञासी कीरानी और हमारी द्रिष्टी में, महाराजे का छेह पती होने के साथ साथ योगकी शासक भी है और चल दी हम महाराज का दिल जीत कर रहे। तुम्हारे आजवबा ने जो कहा, बहुत अच्छा कहा, परन्त उसे विवहार में लाने के लिए तुम्हें भी तो प्रियास करना होगा, अभश्य आईश्डे जी, आप बताहिए तो, क्या करना होगा आमे, आज तो चुला पूजन है ना, हाँ, तुम बस तयार होकर, हमारा संदेश अवश्य देख लिया होगा, हिर भी नहीं आए, हमारे बापा कहते ही, दिया हुआ वच्छन पूरा करना चाहिए, आप ही ने तो ये वच्छन दिया था, हम तो केवाल आपको धन्यवाद देना चाहते थे हाँ, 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 हाँ नहीं, देख भी लिया होगा, फिर भी नहीं आएंगे, अभी अभी नाराज कर दिया हमें तो क्या हुआ बचन तो बचन होता है ना एक न्याय प्रिय राजा को उनकी रानी का कोटी-कोटी धन्यवाद सदय वाब की रानी होने का मान रखेंगे और सदय आपके राज धर्म का दिल से पालन करेंगे आपकी लक्ष्मी भाई जब हमें आपसे बात करनी होगे हम अपने सीर से उसे भेद देंगे महाराज आपके आदेशा नुसार दर्वार में सभी उपस्तित हो चुके हैं आपकी प्रतीक्षा हो रही है तरकार एक कई कारे इस सभिया दियो महत पूर होता है है प्रफ़ झाल महारानी लक्ष्मी बाई रावबा की पसंद केवल हम ही जानते है इतने वर्ष हो गए है परन्तु वह अब तक हमारे हाथों का स्वाद नहीं भूले आई श्री जी आप पूरा प्रयास करेंगी वैली साहिब ने तुम्हें भोजन बनाना तो सिखाया ही होगा क्यों? हे देवा यही तो नहीं सीखा भोजन के मामले में हमारे रावबा की रूची थोड़ी अलग है और अगर स्वाद मन पसंदना हो तो फिर हे देवा धान रहे कोई विलम ना हो महरानी जी नया चुला तयार है सुन्दर हम खोड़सवारी कर सकते तीर तलवार चला सकते वरन तो भोजन यह देवा समा की जेगा महराज यदि हम आनुवद क्या उसार तीन महने के रिन राशी का भुकतान कर भी देते हैं तो भी इन अगरेजों के मांगे बढ़ती जाएंगे हम फोर्ट विलम से बात करेंगे अभी भी हमारे पास तीन महने के राशी है तंगा धर्राव को तीन महीने की जगा के वाज पंदरात दिन का अवसर मिलना जाएं महरानी लक्ष्मी भाई आज अपने हाथों से हम सब के लिए व्यंजन बना रही हम परन्तो आईश्री आपके हाथों में जो स्वाद उसका अंश भर भी महरानी निभाए तो भी आमें प्रसंदाता हो राव भाग वहां बिठुल में भी तो बैनी साहब ने कुछ ना कुछ तो महरानी को सिखाया होगा तुम एक काम करो तुम अपने भोजन कक्षमे जाओ हम जाकर देखते हैं कि महरानी लक्षमी बाई रसोई घर में क्या कर रही है अरियो करची भाले का काम करे तुम आले सिरे भोठान बने चूरी खंजर के समान चले शत्रों का सीना भी चाक करे gdzie बंच केहना की तब नहीं अपना किसी से कम नहीं सीना हम अपनी बनाएंगे गोरो को मार बगाएंगे नारी एटो क्या हुँआ हम आपनामा हां जपनाइगे प्रॉने नारी है तो दो क्या हुँआ हापह्णा हांज जपनाइगे प्रॉने प्रॉने हां महरानी देखा रावबा यही हम तेरी महरानी को सिखाते रहते हैं सच बच्छ बच्छी आईश्री मुझे आप जाना चाहिए ही देवा आप तो और भी नाराज हो जाएंगे महरानी लक्ष्मी भाई हमने आपसे कहा था चूलह पूजन करने के लिए महरानी आपने यहाँ पर नृतिय और गायन की शाला खोल ली तज्जा नहीं आई आपको आप मा अरण पूरण का स्मरण करके यहां हल्दी और कुमकुम से पाच बार टीका कीजिए ओम सर्वमंगल मांगल्य शिवे सर्वार्थ सार्तिके शरनत्रमके गौरी नारायनी नमोस्तुते ओम सर्वमंगल मांगल्य शिवे सर्वार्थ सार्तिके शरनत्रमके गौरी नारायनी नमोस्तुते ओम मंगल्य भगवान विष्णु ओम मंगल्य द्वजायन महा ओम गरुड द्वजायन महा महरानी जी अब आप भोजन बनाना आरं कीजिए महरानी आप सदेव कहती है ना कि आप जो काम करती है समर्पन भाव से करती है हमें आशा है क्या जो स्वादिश भोजन आप बनाने वाली है उस से रावबा प्रभावित होगा झारड़ा बनाने जीजास प्राड़ा झास है कि आप राव जो प्राड़ा जो से रावजन देशादिश जातका मुश्चार प्राड़ाशग देजिए आप जनाना आप झार्ड़ा जो से शेजिए आप सिर्फ सबज्यां ही नहीं काटनी है महरानी, होजन भी पकाना है, इस तरह से तो कल तक भोजन नहीं बनेगा, जी नहीं हरियो महरानी, यह क्या, आपको वैनी साहिब ने रोटी बनाने तक नहीं सिखाया रोटी गोल होती है महरानी, आढ़ी टेड़ी नहीं यह देखिये आजोबा, आज हमने अपने हाथों से आपके लिए रोटी बनाई है, यह हमारी चबिली की रोटी है अच्छे है महाराज को मसाले वाला बूजन पसंद है तो तीखा बना, उनके स्वभाव की तरह पैसे भी कितना कुस्सा आता है हुने और आप इतना भी नहीं जानते कि महारानी की घरीमा क्या होती है आप अपने काक्ष में जाएं, जाएं! महारानी? अराले, इतनी सारी मिरची नहीं इतना आईश्री क्या इस सारा भोजन आपकी अहुरानी ने बनाया है? महारावब बनाया तो महारानी नहीं है क्या तो महारावब बैलिन महारावब कर दो कर दो अईश्री क्या भोजन नहीं करेंगे महाराणी आईश्री के लिए भोजन परोसे महाराज आईश्री जी का व्रत है और उनकी व्रत का भोजन हम अलग से परोसेंगे आप गलत कह दी महाराणी रावाज हमारा व्रत नहीं है शमा कीजिए गाईश्री जी हमें याद था कि आज आपका व्रत है इसलिए हमने आपका भोजन अलग से बनाया था और वैसे भी चोला पोजन के प्रथा अनुसार हमें केबल अपने पती के लिए ही भोजन मना रहा था महाराणी हम तो योही कह रहे थे रावबा आज हमारा व्रत है हम भोजन नहीं करेंगे हमाराणी फ्रथानुसार पहलानि वाला प्रथा अनुसार पहलाने वाला महराज कव करेंगे हम्राणी शाख प्रथा अनुसार माराणी बेस सिहाना था गुक उमने पुरना एनमा, ओगु मनने पुरना एनमा, ओगु मनना पुरना एनमा रुपजय लक्ष्वें भई रुपजय लक्ष्वें भई आपने इतने चाव से अमारे लिए भूजन बना है तो हमें भी आपको कुछ देना चाले कर दो हमें भी आपके कार दिए गुपजय देसियारी भी आपकेर काॲज बना है लक्ष्वें जाएं कर दो दो में भाई रुपजय को दोता है क्ष्वें रिद्ध टाभे करो महरानी, अब आप रावा को खिलाएए. कि दोगने को पाव बावा को खिलाएए. अब बावा को जोगना। महारानी ने बोजन कैसा बनाया? बोजन के मामले में हमारे रावबा की रूची बोड़ी अलग और अगर स्वाद मन पसंदना हो तो फिर बोजन कैसा बनाया?